आज मैं आप लोग से icecream की recipe share करने वाली हूँ। chocolate ice cream है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आप लोग से शेयर कर रही हूँ। इस icecream को अगर आप घर में इस तरह से बना के खाएँगे तो वाकई आप मार्केट के icecream को आप भूल जाएँगे, इतना टेस्टी लगता है icecream ये वाला। चलिए recipe की ओर चलते हैं और icecream को बनाना शुरू करते हैं।
मैंने एक पैन लिया है, हाई बॉटम वाला पैन लीजिएगा। उसके बाद एक कप मैंने दूध लिया है, मेज़रमेंट कप का मैं रखी हूँ। आपको कम ज़्यादा करना है तो इसी मेज़रमेंट को आप हाफ या उसको भी बढ़ा सकते हैं। अब मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर मैंने थ्री टेबल स्पून इसे कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है और मैं मिल्क पाउडर ले रही हूँ जिससे टेक्सचर बहुत ही अच्छा है, क्रीमी सा टेक्सचर आएगा। मैंने दो टेबल स्पून इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है। आप किसी भी कंपनी का मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। फ्लेम को ऑन नहीं किए हुए हैं, गैस को अभी ऑन नहीं करना है। बस मिल्क, कॉर्नफ्लोर, मिल्क पाउडर और ये कोकोआ पाउडर, इसको मैं इसमें मिक्स करूँगी अच्छी तरीके से। अब इसे इसमें मिक्स करना है और चीनी मैं इसमें ले रही हूँ तीन टीस्पून, सॉरी चार टीस्पून मैंने चीनी लिया, बिल्कुल सही मेज़रमेंट है। आप इसी तरीके से आप मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे अच्छा से मिक्स कर लेंगे सबको अच्छी तरीके से, ताकि ये अच्छा सा एक लिक्विड सा बन जाए। फ्लेम को बिल्कुल ऑन नहीं करना है। अब इसे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। देखिए मैं हैंड बीटर से इसे अच्छा सा मिक्स कर रही हूँ। हैंड बीटर से अच्छा सा मिक्स हो जाता है, कोई भी लम्स ना रहे। इसे तब तक अच्छा से मिक्स करना है ताकि जितनी गुट गुठलियाँ हैं, लम्स है, सभी से अच्छे से ये मिक्स हो जाए। देखिए आप देख सकते हैं एक लिक्विड बन गया अच्छा सा। अब इसे इसे हम लोग पाँच मिनट तक इसे पकाएंगे। फ्लेम को मैं ऑन करूँगी और कंटिन्यू इसे चलाना है, अच्छे से चलाते हुए इसे पकाना है हम लोग को। देखिए मैं कंटिन्यू से चला रही हूँ, पाँच मिनट में अच्छा सा ये पक जाएगा जैसे हम लोग को चाहिए। देखिए बॉईल शुरू बॉईल होना शुरू हो गया है। अभी देखिए अब देख सकते हैं अच्छे तरीके से पक गया है और इसे फ्लेम को मैं अभी ऑफ़ कर दी हूँ। अभी कढ़ाई भी गर्म है, इसे अच्छा सा मिक्स करती रहेंगी ताकि नीचे बैठे ना। अच्छा से मिक्स करते हुए जब ये मिश्रण अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम लोग icecream के प्रोसेस को इसको शुरू करेंगे। अब इसे ठंडा होने के लिए दे दे रहे हैं। अब देखिए अच्छे से ये ठंडा हो जाएगा। इसे मैं साइड में रख दे रही हूँ सबको अच्छे से मिक्स करके। अब मैं ली हूँ व्हिप क्रीम। ये मार्केट में आपको व्हिप क्रीम कोई भी केक वाला शॉप में मिल जाएगा जहाँ केक का सामान मिलता है। ये क्रीम है जो हम लोग केक को आइसिंग करते हैं। आइसिंग आइसिंग क्रीम आप कोई सा भी कंपनी का ले सकते हैं, आपके शहर में जैसा जो मिल जाए उस क्रीम को आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसे मैं फ्रिज में से निकाल ली हूँ। इसे फ्रीज़र में ही रखते हैं। फ्रीज़र जब आपको चाहिए तो आप इसे फ्रिज में रख के इसे रूम फ्रिज के टेम्परेचर तक इसे लाते हैं, उसके बाद इसे व्हिप करना है। देखिए मैंने इसे रात को निकाल के फ्रिज में रख दिया था। अच्छा से ये इसका आइस जो क्रिस्टल है वो गल चुका है।
और ठंडा है और ठंडा को ही हम लोगों को इसे बीट करना है, बिल्कुल गर्म में नहीं बीट करना है। ये फ्रिज में था तो ठंडा है, उसे निकाल के मैं बीट कर रही हूँ। देखिए ये बीटर से अच्छा सा बीट होगा। आप बीटर से इसे अगर आप हैंड विस्कर से करते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसे केक को जैसे केक का जो आइसिंग करते हैं बस उस तरीके से नहीं इसे व्हिप करना है, थोड़ा सा इसे कम करना है। तो इसे आप हैंड बीटर से भी कर सकते हैं। अगर आपके पास ये बीटर नहीं है तो आप हैंड वाला बीटर से भी इसे आप मिक्स कर सकते हैं। देखिए मैं अच्छे से इसे सब तरफ से इसे मैं मिक्स कर ले रही हूँ। अच्छा सा ये क्रीम जब तक अच्छा से फ्लफी ना हो जाए। बस ये ध्यान रखिएगा आपको केक का आइसिंग के जैसा इसे बीट नहीं करना है, उससे कम रखना है। बस ये अच्छा से बीट हो चुका है। अब देखिए मिश्रण भी ठंडा हो गया। एकदम ठंडा करने के बाद ही आप इसे इसमें हम लोग को मिक्स करना है। देखिए जो व्हिप क्रीम हम लोगों ने अभी फेंटा था उसमें जो हम लोगों ने मिश्रण बनाया था चॉकलेट का उसे इसमें ऐड कर देंगे। अच्छी तरीके से इसे निकाल के इसे इसमें ऐड कर देंगे। कोई नहीं बोल सकता फ्रेंड्स कि icecream आप लोगों ने घर में बनाया, इतना टेस्टी लगता है। इस तरीके से आप बना के ज़रूर आप खा के देखिएगा, बच्चों को खिलाइएगा। अब देखिए मैं फिर से बीटर से इसे मिक्स कर रही हूँ, अच्छी तरीके से इसे मैं मिक्स कर रही हूँ। कम खर्च में आप बहुत ही टेस्टी icecream आप घर में बना सकते हैं। अगर ऐसे icecream अगर आप बना के खाओगे या फ्रेंड्स को या किसी को भी खिलाओगे, कोई नहीं बोल सकता कि आपने ये घर में बनाया है। इतना ये इतना स्मूथी और इतना टेस्टी लगता है। बस इसे मैं अच्छा सा मिक्स कर ले। देख सकते हैं इसकी थिकनेस इसी तरह से होनी चाहिए। अब मैं एक एयरटाइट बॉक्स ली हूँ, उसमें मैं फिल कर दूँगी। एयरटाइट बॉक्स ही होना चाहिए आपके पास, जैसा बॉक्स हो, टिफ़िन हो, जो बॉक्स हो उसमें आप इसे जमा सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा डाली हूँ अभी मैं आधा मिश्रण को डाल के इसे थोड़ा सा टैप कर ले रहे। मैंने बटर पेपर लगाया, आपको पसंद तो लगा सकते हैं, नहीं तो आप हटा सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा चोको चिप्स ऊपर से डाल रही हूँ और बाकी मिश्रण को मैं ऊपर से और डाल दूँगी। देखिए अच्छे अच्छे से इसे इक्वल कर लेंगे। अब मैं थोड़ा सा चोको चिप्स ऊपर से और ऐड कर रही हूँ। आप इसमें ओरियो का बिस्किट भी डाल सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा लगेगा। मेरे पास नहीं थी तो मैंने नहीं डाला, चोको चिप्स ऊपर से डाल रही हूँ। अब इसे मैं देखिए सिल्वर कॉयल से अच्छा से इसे मैं बंद कर लूँगी। इसे अच्छा सा इसे पैक करना है ताकि ये बाहरी हवा ना लगे, नहीं तो आइस क्रिस्टल आ जाएगा। देखिए एयरटाइट बॉक्स तो है ही, उसमें मैंने सिल्वर कॉयल डाल के भी अच्छा से इसे मैं टाइट से बंद कर ली हूँ। अब मैं थोड़ा सा जो मिश्रण बचा उसे ये कप में डाल दूँगी।
तीन कप में मैं इसे फिल कर लूँगी अच्छे से। इसे आठ घंटे के लिए आप फ्रीज़र में अच्छे से जमा दीजिएगा। अगर रात को बनाएँगे तो ज़्यादा अच्छा है, सुबह आप निकाल के इसे सर्व कर सकते हैं। मैंने इसे ओवरनाइट इसे फ्रिज में रख दिया था। मॉर्निंग में मैं इसे निकाल के सर्व करने वाली हूँ। देखिए, इसे भी अच्छा सा टैप कर लेंगे, कोई एयर ना रहे अंदर। ऊपर से इसे भी मैं चॉकलेट चिप्स से गार्निश करने वाली हूँ। आप गार्निश अपने पसंद का किसी भी चीज़ से कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब मैं इसके लिए सिल्वर कॉयल निकाली, सिल्वर कॉयल से इसे मैं इसे भी अच्छा से पैक कर दूँगी। देखिए, ऐसे टाइट से इसे पैक कर सकते हैं। आपको छोटा छोटा कोई बॉक्स है तो उसमें भी रख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो उस तरीके से आप इसे। देखिए, मैंने इसे अच्छा से पैक कर ली हूँ। मैं इसे फ्रिज में मैं रात को बनाई हूँ, मुझे पूरा आठ घंटा आप इसे रखिए, एक अच्छा सा ये अच्छा से जम जाएगा। मैंने इसे रात को रख दिया था, मॉर्निंग में इसे निकालूँगी मैं। आप देख सकते हैं मॉर्निंग में मैं इसे निकाल दी हूँ और अच्छा सा बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हुआ है। देखिए आप कितना क्रीमी सा, मैं स्पून से निकाल के दिखा रही हूँ, बिल्कुल मार्केट का आइसक्रीम फेल हो जाएगा, इतना टेस्टी लगता है ये आइसक्रीम। आप ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। व्हिप क्रीम आपको किसी भी केक शॉप में जहाँ केक का सामान मिलता है वहाँ आपको इजीली मिल जाएगा। वन थर्टी, वन फिफ्टी का मिलता है। उसमें बहुत सारा आप आइसक्रीम बना सकते हैं। चार से पाँच बार एक व्हिप क्रीम का बॉक्स में आप चार से पाँच बार इसी क्वांटिटी में आइसक्रीम बना सकते हैं। देखिए सबको मैं निकाल दी हूँ, आपको मैं दिखाई भी हूँ कितना क्रीमी बना है। बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगा। मैं तो आप बोल रही हूँ आप लोग बना के अगर एक बार खाएंगे तो आप लोग खुद को लगेगा कि इतनी अच्छी आइसक्रीम हम लोग घर में बना के इतने इजी तरीके से खा सकते हैं। कोई गेस्ट आ रहा है उसे सर्व कर सकते हैं। चलिए मैं बॉक्स वाला भी निकाल के आपको दिखा रही हूँ, इसे भी मैं सर्व कर दूँगी। निकालने के बाद पाँच मिनट के बाद ही इसे तुरंत आप फ्रिज से निकाल के आप इसे मत सर्व कीजिए। पाँच मिनट बाद इसे थोड़ा सा रूम टेम्परेचर में आने दीजिए, फिर आप इसे सर्व कीजिएगा। मैंने बटर पेपर लगाया था, उसे मैं कोशिश कर रही हूँ निकाल दूँ करके, थोड़ा हल्का सा जमा हो। तुरंत मैं अभी फ्रिज से निकाल इसलिए नहीं निकलेगा। पाँच मिनट बाद अगर मैं निकालूंगी तो ये निकल जाएगा। देखिए मैं इसे आइसक्रीम को आप लोग से सर्व कर रही हूँ। मेरा आइस, चलिए सबको मैंने मेरा आइसक्रीम क्यूब कहाँ रखा मिल नहीं रहा था तो मैंने स्पून से ही इसे मैं निकाल रही हूँ, जो बहुत ही अच्छे तरीके से ये भी निकल चुका है, निकल रहा है। इसे मैं ऐसे सर्व कर दे रही हूँ।
देखिए आप देख सकते हैं कितना क्रीमी से एक बार में ही अच्छे से ये रोल होके निकल जा रहा है। बहुत ही क्रीमी सा और बहुत ही टेस्टी है। देखिए ना मलाई डाली हो, ना कुछ, ना जीएमसी पाउडर, ना सीएमसी पाउडर, कुछ भी नहीं, उसके बावजूद भी आप इतनी परफेक्ट icecream घर में बना सकते हैं। ऊपर से मैं इसे चॉकलेट सिरप से गार्निश कर रही हूँ, जिससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा है, क्योंकि चॉकलेट केक है तो इसलिए चॉकलेट सिरप से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। और भी आगे मैं और भी बहुत सारी icecream की रेसिपी आप लोग से शेयर करने वाली हूँ। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आप बनाते हो मेरी रेसिपी तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप लोगों को मेरे मेज़रमेंट और रेसिपी कैसे लगी है। मेरे चैनल में और भी बहुत सारी रेसिपीज़ है, जिसे आप जाके विज़िट कर सकते हैं। चलिए आगे मैं और कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ फिर आप लोगों से मिलती हूँ। Thank you.